तो हेलो फ्रेंड्स, बहुत बड़ी खुशी की बात यह है कि आप लोगों का बेहतर रिजल्ट आ गया। जो भी स्टूडेंट 2023 में परीक्षा दिए थे इंटरमीडिएट का, उन सभी छात्र एवं छात्राओं को, सफल छात्र एवं छात्राओं को बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामनाएं, ढेर सारी शुभकामनाएं। आप खुश रहें, मस्त रहें। जो भी छात्र, जिस छात्र को आज इस वीडियो में मैं ये बताने वाला हूँ कि जो स्टूडेंट, जो स्टूडेंट को कम नंबर आया है या फिर जो स्टूडेंट फेल हो चुके हैं उसके लिए क्या किया जाना चाहिए ताकि उसका नंबर बढ़ जाए जिसको कम है, और उसके लिए क्या किया जाना चाहिए जिसका जो मतलब इंटरमीडिएट में फेल हो चुके हैं उसके लिए क्या आ, क्या करना होगा, कौन सा फॉर्म भरना होगा, कब भरना होगा। तो मैं बात करता हूं दोस्तों, आप लोगों को पूरा डिटेल्स में बताने वाला हूं इस वीडियो में। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो, इस वीडियो को देखिए, आपको पूरी जानकारी ए टू जेड जानकारी मिल जाएगी और सारा का सारा कन्फ्यूजन खत्म हो जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं, बट उससे पहले यदि अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा। इससे क्या होगा, जब भी मैं वीडियो को अपलोड करूंगा तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा। और दोस्तों इसके बाद लास्ट में हम लोग बात करने वाले हैं MaitricResult को लेकर। लास्ट में बात करेंगे MaitricResult को लेकर, क्योंकि मैट्रिक के रिजल्ट का जो है ना वो फाइनल डेट आ चुका है। इंटरमीडिएट का रिजल्ट जारी हुआ, उसके तुरंत बाद मैट्रिक वालों का फाइनल डेट आ चुका है। तो चलिए बात करते हैं एकदम शुरुआत से। देख लीजिए ये साइंस का टॉपर्स है, कुछ इस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं। फास्ट में मैं आपको आ, सारे सब्जेक्ट का यानी कि ऑल स्ट्रीम का जो है टॉपर्स का दिखा देता हूं। इस बार का रिजल्ट जो रहा वो बेहतर रहा दोस्तों। ये कॉमर्स का है, आर्ट का, साइंस का मैंने दिखा दिया। ये देखिए आपका कॉमर्स का स्टूडेंट जो इस बार टॉप किए हैं वो है। और मैं बता देता हूं दोस्तों कि 23 मार्च से विशेष परीक्षा का आवेदन शुरू होगा। कहने का मतलब ये हुआ कि जिस स्टूडेंट को कम नंबर है उसके लिए आवेदन होगा, scrutiny का फॉर्म भरना होगा। scrutiny का फॉर्म क्या होता है मैं आपको बताने वाला हूँ। scrutiny का फॉर्म भरना होगा आपको तेईस, तेईस मार्च से। जी हाँ दोस्तों, 23 मार्च से अगर आप scrutiny का फॉर्म भरते हैं, जिसका कम नंबर आया है ना, जिसका कम नंबर आया है तो उसका नंबर बढ़ेगा। कैसे बढ़ेगा? मान लीजिए किसी भी सब्जेक्ट में, किसी भी सब्जेक्ट में जो है ना आपका कम नंबर आया है और या फिर उस नंबर से आप संतुष्ट नहीं होना नहीं है और आप चैलेंज करना चाहते हैं, तो यही scrutiny है चैलेंज करने का। आप उस सब्जेक्ट में आवेदन शुरू करिए। 23 मार्च से आप लोगों का scrutiny का फॉर्म भरा जाएगा, यानी कि कल से scrutiny का फॉर्म भरा जाएगा। उसमें आप लोग जो है ना, जिस सब्जेक्ट में आपको कम नंबर है उस सब्जेक्ट में आप नंबर बढ़ा सकते हैं। ये हुआ चैलेंज। एक सब्जेक्ट का एक विषय में अगर आप चैलेंज करते हैं उसका 70 रुपया आपको पड़ेगा, ठीक है। या फिर देखिए ये तो था जिसको कम नंबर आया है उसका नंबर दोस्तों बढ़ जाएगा, टेंशन लेने की बात नहीं है। कल से आवेदन शुरू हो चुका है, कल से आप लोगों को फॉर्म भर लेना है, ठीक है, ऑनलाइन सेंटर पे जा करके। दूसरी बात ये था आपको, पहली बात जिसका कम नंबर आएगा वो नंबर कैसे बढ़ाएगा। फिर भी कोई डाउट है तो मुझे कमेंट कर दीजिएगा, आपके डाउट को क्लियर कर दिया जाएगा। साथ में अपना व्हाट्सएप नंबर जरूर दीजिएगा। अब बात करते हैं दोस्तों कि जो स्टूडेंट फेल हो चुके हैं उसके लिए क्या जुगाड़ है, तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों। जो स्टूडेंट जो स्टूडेंट फेल हो चुके हैं उसके लिए जो है ना आप लोगों को कंपार्टमेंटल कंपार्टमेंटल का फॉर्म भरना होगा। आपको जो है ना जो स्टूडेंट फेल हो चुके हैं उसके लिए कंपार्टमेंटल का परीक्षा होता है, उसके लिए फॉर्म फिलअप करना होगा। वो कल से ही फॉर्म भरा जाएगा। जो स्टूडेंट फेल हो चुके हैं एक सब्जेक्ट या दो सब्जेक्ट में जो फेल हो गए हैं वो क्या करें, कंपार्टमेंटल का कंपार्टमेंटल का फॉर्म भर दें। उसमें क्या होगा, आपका अप्रैल महीना में ही एग्जाम होगा और उसका रिजल्ट आपको मई महीना में दे दिया जाएगा। यानी इसमें केवल कंपार्टमेंटल से जो है ना आपको पास करार दिया जाएगा, केवल आप पास होंगे, डिवीज़न नहीं मिलेगा। पास होने का मतलब ये हुआ कि अगर आप पास हो जाते हैं ना इस कंपार्टमेंटल में तो एक साल आपका बर्बाद नहीं होगा, उसमें आपको डिवीज़न नहीं मिलेगा, लेकिन एक साल आपका बर्बाद होने से बच जाएगा। ये था आपका कंपार्टमेंटल। अब बात करते हैं दोस्तों आपको ये कि अगर आप अपने अगर आप जो है ना मैट्रिक के स्टूडेंट हैं, अगर आप मैट्रिक के स्टूडेंट, ध्यान से सुनिएगा, पूरा डिटेल्स में समझाने वाला हूँ इस वीडियो में। अगर आप मैट्रिक के स्टूडेंट हैं और दोस्तों आप लोग चाहते हैं कि आपका रिजल्ट कब आएगा, तो मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, ये ऐसा बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के अध्यक्ष श्री आनंद किशोर जी ने ये क्लियर कर दिया है कि मैट्रिक वालों का जो रिजल्ट है ना वो 31 मार्च से पहले आएगा। क्या कहा मैंने, 31 मार्च से पहले आएगा। ये फाइनल मुहर लग चुका है। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा, क्योंकि मैट्रिक वालों का रिजल्ट बहुत जल्द आने वाला है इकतीस मार्च से पहले। जैसे ही रिजल्ट का परिणाम आता है मैं आपको जो है ना वीडियो के माध्यम से, व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से, टेलीग्राम के माध्यम से आपको जानकारी दे दूंगा, आपको सही जानकारी मिल जाएगी। कल दोस्तों मैंने सारे स्टूडेंट को मॉर्निंग में ही बता दिया था, क्योंकि जब जब bihar board के ट्विटर हैंडल पर जो है ना, bihar board के ट्विटर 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 हैंडल पर जब जो है उसका नोटिफिकेशन आया तो सबसे पहले मैंने अपने व्हाट्सएप के जरिए, वीडियो माध्यम वीडियो के माध्यम से, टेलीग्राम के माध्यम से मैंने सारे स्टूडेंट को इन्फॉर्मेशन दे दिया। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। अगर आप इंस्टाग्राम चलाते हैं उसका लिंक मिल जाएगा, ठीक है। अगर आप फेसबुक चलाते हैं तो फेसबुक का फेसबुक पेज पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि मैंने फेसबुक पेज पे भी जो है ना उसका इन्फॉर्मेशन दे दिया था। तो उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में मैंने आपको तीन महत्वपूर्ण बातें जो बताई वो तीन महत्वपूर्ण बातें आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई डाउट रहा हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।